हेलो बच्चों, वेलकम टू GanitAnk। बच्चों इंजीनियरिंग में कई सारे सब्जेक्ट्स हैं, मैथमेटिक्स तो आप मुझसे पढ़ रहे हैं, लेकिन और भी सारे सब्जेक्ट्स GanitAnk ऐप पर हम लेके आए हैं। और बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर इंजीनियरिंग में केमिस्ट्री क्या कर रहा है, है ना। तो भाई साहब इंजीनियरिंग में केमिस्ट्री तो पढ़नी पड़ेगी, आपकी केमिस्ट्री हाँ, इंजीनियरिंग की केमिस्ट्री से मैच करनी पड़ेगी। और यहाँ पर आता है GanitAnk आपके साथ। तो बच्चों हमने GanitAnk ऐप पर Engineering Chemistry भी लॉन्च किया है और ये पढ़ाएगी हमारी बहुत ही एक्सपीरियंस टीचर। हाँ, इनको 16-17 इयर्स प्लस एक्सपीरियंस है, इन्होंने काफी बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स में काम किया है, हाँ, बहुत top institutes top ranks provide की है और ये आपको इंजीनियरिंग का केमिस्ट्री भी पढ़ाने वाली है। बच्चों engineering chemistry by Shaikh ma'am, Kausar Shaikh ma'am, yes. और बहुत मजा आएगा आपको इनके साथ पढ़कर। सिस्टमैटिक वे में, पूरे स्ट्रक्चर्ड वे में आपको क्वेश्चन आंसरिंग कैसे करनी है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, थ्योरेटिकल पेपर आता है और थ्योरेटिकल पेपर में क्वेश्चंस के आंसर्स कैसे स्टेप बाय स्टेप लिखे, डायग्राम कौन सा आना चाहिए, कौन कौन से क्वेश्चन है भाई जो पूछे जाते हैं, रटने पड़ते हैं ना, हाँ, पॉइंट बाय पॉइंट लिखने पड़ते हैं ना, और वो यहाँ पर मैम ने बहुत अच्छे से करा हुआ है। देखिए जब भी आप कोर्स खरीद लोगे, कोर्स में एनरोल कर लोगे, तो आपको है ना बहुत सिस्टमेटिक वे में आज सारा दिखेगा कि लेक्चर उसके नीचे उसके नोट्स है। डब्ल्यू टी मतलब वाटर टेक्नोलॉजी है ना, तो हमेशा ऐसे रखा है हमने। चलिए एक आध नोट्स को देखते हैं। अगर मैं नोट्स देखा हुआ आपको, देखिए यहाँ पे नोट्स में सबसे अच्छी बात क्या है कि ये स्लाइड पे कुछ है जो मैम ने लिखा हुआ है, ये कौन से क्वेश्चन का आंसर है, यहाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है रेड में, state ill effect of hard water in boiler, तो ऐसा कुछ लिखना है आपको। आप अगर स्लाइड्स देखोगे ना, हमेशा आपको ऐसे ही कुछ दिखेगा कि यहाँ पे क्वेश्चन रेड कलर में लिखा है और उसके आंसर्स यहाँ पर है जो पीपीटी है। तो कितना फैंटास्टिक तरीका है ना ये कि पीपीटी में जो लिखा है ये एक्चुअली किस क्वेश्चन के लिए है। तो मैम ने बहुत काम कर रखा है आपके लिए, बहुत आसान कर रखी है आपकी लाइफ, राइट। मजा ही आएगा आपको। देखिए है ना, explain how dissolved gases causes boiler corrosion वगैरह वगैरह, तो ये उसके लिए है ना सारी चीजें हैं। तो मैम पढ़ाती भी है और साथ साथ में उसी स्लाइड में बताती है कि आपको कौन से क्वेश्चन के लिए आंसर करना है। बहुत सिस्टमेटिक और स्टेप बाय स्टेप आपको बताया गया है। ऐसा करोगे तो फुल स्कोर आएगा ही ना, और First Year सबसे ज्यादा स्कोरिंग होना चाहिए हमारा, सबसे ज्यादा पॉइंट मिलने चाहिए हमको। तो ऐसे हमें सारे चैप्टर्स कवर करने हैं। देखिए मैम ऑलरेडी हमारे दो यूनिट्स जो है जा चुके हैं, आप फटाफट फटाफट ज्वाइन कर सकते हैं हमारे ऐप पर और कौसर मैम के साथ बहुत मजा आएगा। तो इस पूरे कोर्स में क्या-क्या है, कितने यूनिट्स है, कैसे कैसे आप पढ़ोगे, क्या-क्या करोगे, ये सब जानते हैं हम कौसर मैम के साथ। Over to Kausar ma'am.
Hello students, I am sure आप लोग बहुत एंशियस होंगे ये जानने के लिए कि आप क्या इंजीनियरिंग में केमिस्ट्री में सीखने वाले हो, अप्लाइड केमिस्ट्री में, राइट? सो यहाँ पे this is exactly what I am here for. मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगी आपको कि आपको केमिस्ट्री में क्या-क्या सीखने मिलने वाला है, ठीक है? सो पहली बात तो we are going to talk about the Pune University. Okay, Pune University chemistry का जो syllabus है वो एक्चुअली आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आपने जो सीखा है उससे अलग है। ओके, यहाँ पे जैसे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में you have got organic chemistry, जहाँ पे आपको रिएक्शंस पढ़ने पड़ते थे, लिखने पड़ते थे, फिजिकल केमिस्ट्री में ढेर सारे न्यूमेरिकल्स थे, राइट? ऐसा यहाँ पे नहीं है, न्यूमेरिकल्स यहाँ पे कम है, राइट? ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का तो सवाल ही नहीं आता यहाँ पे, तो ऑर्गेनिक रिएक्शंस की बात ही नहीं करेंगे। ओके, तो हम बेसिकली यहाँ पे क्या सीखने वाले हैं, एक नया एक्सपीरियंस होगा आप लोगों को, एंड I am sure ये जर्नी मेरे साथ और हमारे ग्रुप के साथ आप डेफिनेटली एंजॉय करने वाले हो। तो हमारी कोशिश यही है कि आपको अच्छे से इंट्रोड्यूस कराए, ओके, हर टॉपिक के साथ, ताकि आप उसे रटे नहीं, आप उसे समझे, राइट? तो ये course जो है ये फोर क्रेडिट का course है, and you by now you all know that the present syllabus divides it into thirty marks for C C E, uh, and for the end semester is seventy marks, and then you have got something new to do, that is the teamwork, which is twenty-five marks. तो ये कोई नई बात नहीं होगी आपके लिए, आपने अभी तक बहुत कुछ देखा होगा, लेकिन नया क्या है, तो केमिस्ट्री में क्या नया है, केमिस्ट्री में क्या है, ये आपको हम बताने वाले हैं, ठीक है। So basically we are just going to talk about कि ये जो course है इसमें आप पहले uh, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन मिलेगा वाटर का, क्योंकि इंडस्ट्री में वाटर बहुत यूज होता है, इंडस्ट्री में पॉलीमर बहुत यूज होता है, ये सारे। And then of course you have got conductometry, industry में करोजन की बहुत वैल्यू है, राइट? क्योंकि आप कुछ भी अगर आपका डिवाइस है, इंडस्ट्रियल डिवाइस है, it could be a boiler और it could be any industrial device, right? तो डेफिनेटली उसका कभी ना कभी तो करोजन होना है, तो ये करोजन से आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हो, right? You can not imagine industries without water, so water has a important role to play, क्योंकि water, the type of water is again going to extend the corrosion, okay? Then you need some techniques to know कि आपका जो सब्सटेंस आपने बनाया है वो प्योर है, इम्प्योर है। इसके लिए हम अलग-अलग टेक्निक सीखने वाले हैं, that is pH metry and all that, right? So basically अगर आप देखोगे तो आपका जो course का ऑब्जेक्टिव है that is to acquire knowledge regarding water technology, electroanalytical techniques, like for example you're going to learn about your polymers, you're going to learn about your nanomaterials, जो पहले आपने कभी सीखा नहीं। Polymer was just a chapter जो आपने सिर्फ दो मार्क्स के लिए है, इसलिए शायद छोड़ भी दिया होगा, राइट? लेकिन ऐसा आप यहाँ कर नहीं सकते, ओके? आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जरूर सीखा होगा, लेकिन जो पर्सपेक्टिव इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का इन, इंजीनियरिंग में है वो काफ़ी अलग है। यहाँ पे आप पीएच मेट्री सीखने वाले हो, यहाँ पे आप इलेक्ट्रोड सीखने वाले हो। ऑफ कोर्स कैलोमल वाले इलेक्ट्रोड्स जो आपने पहले सीखे हैं वो तो सीखने ही वाले हो, लेकिन इसके साथ आपको ग्ला-, glass electrodes, ion sensing electrodes, ये सब भी आपको सीखने को मिलने वाला है और आई एम श्योर आपको बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। डेफिनेटली इंडस्ट्रीज अगर है तो फ्यूल की तो बात हम करने ही वाले हैं, क्योंकि बिना फ्यूल के तो आप कुछ इंडस्ट्री के बारे में सोच ही नहीं सकते। तो फ्यूल जो है इसके बारे में हम सीखने वाले हैं। Uh, we are going to get, uh, acquired to what is calorific value, all these terms which are absolutely new to you, or maybe some of you may know it, but then this is exactly what we are going to study in this particular course. Okay, uh, then of course course का outcome क्या है, तो यहाँ पे, uh, आपको water quality को monitor करना आना चाहिए, ठीक है, uh, electroanalytical technique को आपको समझना चाहिए। Uh, यहाँ पे you have got, uh, to demonstrate structure and properties of different engineering materials, that is what we are going to study in polymers, right? And of course fuels में what are the different alternative fuels, क्योंकि petrochemical is a non renewable fuel, कभी ना कभी तो वो खत्म होने वाला है, तब जाके हम क्या करेंगे, पूरी दुनिया रुक नहीं जाने वाली, तब तक हमको एक ऐसे फ्यूल सोचने चाहिए जो ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स है, जो पेट्रो, पेट्रोलियम से काफी अच्छे हैं। Okay, so all this is that we are going to see. Okay, and of course corrosion is something which is not preventable, लेकिन हमको सीखना क्या है कि करोजन को हम कैसे प्रिवेंट करें, राइट, मिनिमाइज करें, ताकि हम जो भी मेटल यूज करें उसकी एफिशिएंसी और बढ़े और इसका, इसका रिजल्ट आपको आपके आउटपुट में दिखेगा, ठीक है। तो ये बेसिकली ये सारी जो चीजें हैं वो कहीं ना कहीं जाके आपके आउटपुट को हैम्पर कर रही है। तो इसको रिड्यूस करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, कौन से फील्ड्स पे काम कर सकते हैं, हमारा रॉ मटेरियल कैसे होना चाहिए, हमारा, अ, मटेरियल कैसे होना चाहिए, वो सारी जो चीजें हैं is basically what we are going to talk about in this particular, uh, syllabus, right? So let's talk about few more things here. Okay, तो पहले तो we are going to begin with your water technology. अब यहाँ पे हम क्या सीखने वाले हैं ये मैं थोड़ा आपको बता देती हूँ। EDTA आपने सीखा होगा, ये नाम आपको जानते होंगे, आप कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में आपने सीखा होगा EDTA, लेकिन वो EDTA जो है उसका एप्लीकेशन आप यहाँ देखने वाले हो in softening of water. So basically in water technology हम क्या देखेंगे कि आप वाटर को कैसे सॉफ्ट कर सकते हो, वाटर की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं, ये प्रॉब्लम को आप कैसे हैंडल कर सकते हो, ये प्रॉब्लम को आप कैसे टैकल कर सकते हो, ये सब कुछ आपको किसमें सीखने मिलेगा, वाटर टेक्नोलॉजी में सीखने मिलेगा, ठीक है। And then of course you have got instrumentation methods. तो यहाँ पे देखो बेसिकली जब आप कुछ भी प्रोडक्ट बनाते हो तो वो प्रोडक्ट को प्यूरिटी चेक करना, वो प्रोडक्ट में, अ, डिफरेंट उसके पैरामीटर्स चेक करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? क्योंकि at the end of the day your product is going to sellable, right? तो उसकी जो प्यूरिटी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सब आप कैसे चेक करोगे? So there are different methods, analytical methods, right? उसके लिए आपको अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट लगेंगे। तो ये सारे इंस्ट्रूमेंट की जो जानकारी है is what we are going to see in unit 2, right? So we are going to talk about the reference electrodes, we are going to talk about the titrations which are the conductometry titrations, we are going to talk about the pH, right? And of course we are also going to talk about something which is very new, and that is your UV visible spectroscopy. अब तक तो आप सिर्फ यूवी रीजन के बारे में जानते होंगे, लेकिन अभी आप जानोगे किसके बारे में कि ये यूवी रीजन हमारे लिए कितना यूजफुल है as far as detecting the purity of the substance, and that is we are going to study in UV spectroscopy. ठीक है, चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि और क्या-क्या दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप बात करोगे, so we are going to talk about some engineering materials, right? So the material that we use has a very important role to play, okay? तो यहाँ पे हम कुछ इंजीनियरिंग मटेरियल्स की बात करेंगे, स्पेशली हम पॉलीमर्स की बात करेंगे, एंड वी ऑल नो कि पॉलीमर्स जो है वो कितने प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं, बिकॉज आज आप घर से बाहर निकलो, आपको जहाँ नहीं वहाँ पॉलीमर दिखने मिलेगा, इजंट इट? तो इस पे हम क्या, इसका, इसका क्या इलाज हो सकता है, राइट? क्या हम पॉलीमर यूज करना बंद करेंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि it's become a part of a day to day life. So हम ऐसा पॉलीमर बनाएँगे जो ज्यादा ड्यूरेबल हो, जो रिसाइक्लेबल हो, जो, अ, अ, बायोडिग्रेडेबल हो, राइट? अ, जो हमें अलग-अलग चीजों में काम आता है, राइट? उसके लिए हम उसकी एफिशिएंसी बढ़ाएँगे। All that is what we are going to see in advanced engineering materials, where we talk about polymers which can be conducting polymers, right? Which can be biodegradable polymers. We are going to talk about thermoplastic polymers, thermosetting polymers. ये सारी चीजें आप वर्ड सुन रहे हो, लेकिन यहाँ पे आपको एक्चुअली उसका फील मिलने वाला है, ठीक है? Then of course we are going to talk about the new thing that is your nano material, जिसका सिर्फ एक पैराग्राफ इंट्रोडक्शन था आपके लास्ट इसमें, राइट? यहाँ पे we are going to see a little bit in detail. We are going to talk about graphene, right, which is again example of nano material, and we are going to talk about something new which is the quantum dots. तो ये सारी चीजें जो है हम देखने वाले हैं। And we are going to have your energy sources, right? तो we cannot imagine any industry running without energy, isn't it? और ये जो एनर्जी हमको मिलती है वो बहुत सारे, अ, अ, इन, बहुत सारी चीजों से मिलती है energy, right? So we are going to talk about the fuels, okay? अब ये फ्यूल अच्छा है बुरा है ये कौन डिसाइड करता है? तो we are going to have techniques which are going to determine कि फ्यूल अच्छा है बुरा है, and we are going to talk about the calorific values, right? फिर ऑफ कोर्स अगर हम कोल यूज कर रहे हैं as a fuel, then how do you understand कि वो कोल जो हम यूज कर रहे हैं वो अच्छा है अच्छा नहीं है, उसकी कैलोरिफिक वैल्यू कितनी है, ये सब हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। Plus of course coal, petroleum, ये सारे नॉन रिन्यूएबल है, लेकिन यानी कभी ना कभी ये खत्म होने वाले हैं, ठीक है? तो इसके ऑल्टरनेटिव क्या होगा? तो इसका ऑल्टरनेटिव होगा hydrogen gas as a future fuel, right? Okay, so we are also going to talk about that. Then of course we are going to talk about lithium, right? Uh, lithium batteries, which are batteries which are the new in. आपने देखा होगा कि आजकल बसेस जो है वो, uh, इलेक्ट्रिसिटी पे चल रहे हैं, कार्स जो है वो इलेक्ट्रिसिटी पे चल रहे हैं। तो यहाँ पे the batteries that we are going to use so that these are, we are no longer dependent on petroleum और any other fuel which is non renewable, इसलिए we are going to talk about the lithium ion battery, right? And finally we come to the last thing, that is corrosion and its prevention, which is of course the most important thing, क्योंकि जो भी हम मेटल यूज कर रहे हैं वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर जाएगा कभी ना कभी और वो करोड होगा। तो अगर हमको ये नहीं चाहिए तो हम इस करोजन को कैसे प्रिवेंट करेंगे? इसके लिए पहले हम समझेंगे कि करोजन क्या है और उसके बाद हम देखेंगे कि ये करोजन को हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है। So that these are all the few things, right? We are going to talk about the cathodic protection, we are going to talk about the anodic protection, we are going to talk about the coating that you can give on the metal so that it is prevented from corrosion, right? We are going to talk about dry corrosion, ये स-, wet corrosion, ये सारी चीजें हम किस में देखने वाले हैं, corrosion and its prevention में देखने वाले हैं, ठीक है। So this is in short the syllabus. जितना मैंने इस जर्नी को एंजॉय किया है, आई एम श्योर आप भी इ-, इस जर्नी को उतना ही मेरे साथ एंजॉय करोगे and that will definitely get reflected in your pointers और इन योर मार्क्स और in your grades, whatever. Okay, so I wish you all the luck and I wish you a very bright 4 years of engineering and a very bright, uh, uh, scope of chemistry. You hopefully you understand everything, uh, and hopefully that gets reflected in the marks. Okay, so wishing that, wishing you, let's, uh, begin our journey together and understand the subject more properly and enjoy the subject with each other. Thank you.